हेलो फ्रेंड्स लॉग्डाउन इस्पेशल में आपका स्वागत है आप लोग चेप्टर नम्बर टेन हेलो एलकें एंड हेलो एरीन पड़ रहे थे और उसी में आगे हम लोग लेके चल रहे हैं हेलो एरीन की राश्चाइनिक अभिक्रिया है तो राश्चाइनिक अभिक्रियाओं में क्या है देखिए मैं आपको यहां पर एक एक एक्जाम्पल लेकर के समझाने की कोशिश करता हूँ माली यह आपने किलोरोवेंजीन ले लिया अब किलोरोवेंजीन में आपने जब इसका इसके उपर उपस्तित हैं अब होगा गया अब यहां पर प्लस आर प्रभाओ कौन सा प्रभाओ प्लस आर प्रभाओ अब प्लस आर प्रभाओ और यहां पर यह माइनस आई प्रभाओ तो प्लस आर प्रभाओ के कारण अनुनाद होगा वे अनुनाद होगा ऑग अनुनाद होने की वज़े से ये और soll Hon candy और तू कि दू उ वे पार भरा पेर्ट नि निर्देशी होते हैं किसके कारण प्लस आर प्रभाव के कारण मझा प्रभाव है क्या दिए माज अनुनाद पहले बतला देता हूं अब यहां पर क्या यह माइनस आई प्रभाव जो होगा जिसके कारण बेंजीन वले पर माइनस आई प्रभाव के कारण क्या होगा बेंजीन वले पर बेंजीन वले पर इलेक्ट्रोन घनत्य कमी होगी तम ही होगे इसी के काऱ यह इलेक्ट्रों इसने ही अविक्रिया प्रदश्यत करता है तो चलिए मैं इसके कुछ रेजुनेंस दिखला देता हूँ अनौत प्रूखाओ दिखला देता हूँ जैसे यह सीयल सीयल के उपर यह इलेक्ट्रों थे अब होता गया है इसने अपने इलेक्ट्रों को इसको डॉनेट कर दिया अब इसके उपर मैंने अभी बतला है प्लस आर प्रभाव के कारण यहां पर अनौनाद हुआ है और इसके बीच में आंसिक दोईवंद उपस्तित हो जाता है तो किसी परकार का कोई परवर्तन नहीं होता है किसी प्रकार का कोई परवर्तर नहीं होता है अब देखिए फिर से अब क्या होगा ये वाला बॉंड ये इलेक्टोन किसको दान कर देगा इसको दान कर देगा तो यहां पर क्या बन जाएगा अपने इलेक्टोनों को इसको दान करेगा बॉंड बन जाएगा और ये अगले वाले क bond में किसी प्रकार का कोई परवर्तन नहीं है प्लस का प्लस ही रहा अब इसने फिर से देखिए एक negative का मतलब है एक electron यूग्म electron यूग्म यानि एक नया bond बन रहा है confuse मत होना अब यह यहां पर आ गया और यह बना देता जाकर के इसकी position कुछ ऐसे बनेगे यह हो जाएगा negative उपर कोई परवर्तन नहीं है CL यह प्लस और एक bond देखिए इसने इसको दिया था तो यहां पर एक bond और बन जाता यह bond टूटा यहां negative हो गया तो पाई electron चले गए transfer हो गए इस carbon पर इस लिए इस पर कैसा हो गया negative यह तीनों कैसी हो गई यह आपकी अनुनादी सनच्चना हो गई अनुनादी सनचना हुए लास्ट में क्या होगा ये जिसने ले रखा था इसने इसका इलेक्ट्रॉन इसको दे दिया इसने उठाए इसको दे दिया तो क्या बन गया जाकर के इसकी पोजिशन कुछ ऐसे बन जाती है इसकी सी एल अपने इलेक्ट्रोन लेकर करे संटर्ष्ट हो जाता है अब ये अनुनाद होता क्यों है अनुनाद होता है अपनी इस्ताई इस्तिती प्राप्ट करने के लिए इसलिए ये कम क्रिया सील होता है अब एक शक्त alkyl halide के तो यहां पर आप देहां देना यहां पर देखिए यह position कौन सी है देखिए इसमें यह position है यह position कौन सी है और यह पोजिशन है पैरा और फो मेटा एंड पैरा तीन पोजिशन आप गोश से देखिए यह जो फाइन आये वह किसे पर पहल है ये और तो है और यह कौन साइन पैरा तो यह कौन कौन से पाए और्तो एवं पैरा पोजिशन पर आए इसलिए हम कह सकते हैं कि यह कौन है है यह और्थो एवं और्तो एवं पैरा पैरा निर्देशी होते हैं निर्देशी होते हैं तो बच्चो पेपर में कई बार वो पूछ देता है कि हैलो एरीन और्थो पैरा निर्देशी होते हैं सिद्ध कीजिए तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है आप सिद्ध कैसे करेंगे यहां पर इसका रेजोनेंस बना देना और रेजोनेंस बनाने के ब अब प्यारा पोजिशन पर जो उत्पाद है प्रोड़क्ट है वो अधिक मात्रा में बनता है तो अधिक मात्रा मनता हम लोग ले लेते हैं देखिए कुछ उधारन लेते एलेक्ट्रोन इसने ही के कुछ उधारन तो इसमें हमेंने आपको ये सबसे पहले बतला दिया तो ये जो अविक्रिया हैं ये चार प्रकार की अविक्रिया प्रदश्चित करता है कौन है रहे हैं कौन कौन सी चार प्रकार की अविक्रिया प्रदश्चित करता है देखिए मैं लिख देता हूं इलेक्ट्रोन इसने ही जिसकी बात अभी हम कर रहे थे इलेक्ट्रोन इसने ही प्रतिस्थापन अभी करिया अब ये नाम मैंने इसलिए नहीं लिखा था पहले कि जिससे बाइदावे वो पेपर में पूछ दे कि वो और्थो बैप पैरा निर्देशी होते हैं ये बात आप कै से करेंगे इसलिए मैंने ये हैडिंग नहीं डाली थी यह याद रखना इसी के अंतरगत है वो भी तो इलेक्ट्रोन इसने ही प्रतिस्थापन अ इस्थापन अ अ अभी करिया दूसरी है अपचयन अविक्रिया अपचयन अविक्रिया तीसरी है धातूओं के साथ अविक्रिया धातूओं के साथ अविक्रिया भीया किसकी अविक्रिया क्या पढ़ रहे हो ए आर एक्स अब एक्स की जगह चली हमने यहां पर सियल ले लिया इसका नाम क्या हो गया किलोरो एविकरिया. लाटों के साथ अविकरिया और जो चौथा नमबर आता है वो चौथा नमबर है नाविक इसने ही प्रतिस्थापन अविकरिया अब बच्चों यहां पर सबसे पहले हम लोग लिले रहें, इलेक्ट्ओंश ने ही प्रतिस्थापना विकार, अभी अभी आपने किलोरयो बेंजीन में रेजुनेंस लिया था अब किलोरवेंजीन में जो रेजोनेंस किया था यह अनुणाद किया था उसमें। देखा था कौन का से कौन सी पोजिशन पे से और्थो वै पैरा निदेशी थे यह आपका किलोरो बेंजेन क्या नाम इन की लो प्रेंजीन में जो यह ना और रहें पर जूज सकते हो तो इसके कुछ उधारन ले ले रहे हैं अब इस उधारन में सबसे पहले हम लोग ले ले रहे हैं क्लोरोबेंजीन की अभिक्रिया हेलोजिनी करना हेलोजिनी करना का मतलब है c l and c l यहाँ पर देखे प्लस का और ये माइनस का ये अविक्रिया हो रही है तो हैलोजनी करल अविक्रिया ये f e c l 3 की उपस्तिती में होती है अब यहाँ पर गौर से देखे ये है h अगर ये h टूटेगा अब h टूटेगा ये c l अब c l कैसा हो गया ये ये हो गया इलेक्टोन इसने ही अब ये जो इलेक्टोन इसने ही आविक्रिया है ये यहाँ पर आ करके होगी रेक्शन और ये h निकलेगा इसके साथ में क्या निकल गया ये h c l और ये यहाँ बन गया जाकर के देखो गोर से ये यहाँ c l जुड़ गया अब यह क्या हो गया और्थो क्लोरो क्लोरो बैंजीन या एक काम करते हैं फन टू 1,2 डाई क्लोरो बैंजीन का निर्माण हो जाता है तो यह कौन सी हो गई पहरा नंबर हो गया इसको आप लोग कह सकते थे यह नंबर डाल करके हैलो जनी करण अभिक्रिया तो मैंने नाम भी डाल दिया तो बच्चों क्या लिखोगे आप इल्क्टों यह प्रतिस्था बना विक्रिया में जो इल्क्टों के प्रतिस्ने रखते हों जो इसमें आपको रेजुनेस बतला है था वो भी करना होगा इसके गाँने आप क्या कह सकते हो क्लोरीन के साथ हम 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 क अविक्रिया पर दिश्चित कर रहे हैं आप ने इसको ले लिया अब यहां पर आप गौर्ट से देखेंगे कि यह reaction है CL and H इससे पहले मैं एक बात और बतला दूँ यह तो और्थो पोजिशन पर भी बना था पैरा पोजिशन पर भी बनेगा जो मेन उत्पाद बनेगा बेंजीन यह मुख उत्पाद बनेगा जिसकी जिएमेट्री अधिक होगी वो मुख उत्पाद होता है यह कैसा हो जाएगा अल्प उत्पाद ऐसी इसमें भी होगा इसमें क्या किया हो एसो 3 ह यह प्लस का और यह माइनस का इस ह के साथ यह निकल जाएगा यह पॉजिटिव होगा यह इसके साथ निकलेगा और यह अपने बन्ड को इसको देगा तो यह कैसा हो जाएगा निगेटिव निगेटिव के साथ कौन सा जुड़ जाएगा पॉजिटिव यह क्या है हेलेक्टरों इसने ही क्या चीज ही शीज है इलेक्टरों इसने ही इलेक्टरों इसने ही इसके साथ जुड़ जाएगी और जुड़ करके देखिए एसो 3 एच प्लस दो पाद बनेंगे एक मुख्य बनेगा और एक अल्पॉत बनेगा देखिए ये बन गया सी एल एस ओध्री एच तो ये मुख्षत पाद है तो और्थो क्लोरो सलफॉनिक अमल है और थो क्लोरो बेंजीन सल्फॉनिक अमल कर देते हैं बेंजीन को कि बेंजीन रिंग भी है बेंजीन सल्फॉनिक एसिड या अमल इसको कह देंगे पैरा किलोरो बेंजीन सल्फॉनिक एसिड तो बच्चों आपने देखा हमने पहले इसको लिखा अल्कुत पाद था लेकि मुख उत्पाद क्यों क्यों कि यह यह कह रहा है कि और्थो वै पैरार निर्देशी होते खाली एक लिख करके हमें छोड़ना नहीं है दोनों लिखेंगे तो यह मुख कि दो रेक्षिन होगी कौन कौन से हो गई आपका ख्लोरीनी e generated हो गया दूसरा हो गया छलफॉनिक बच्न चीसरा नमबर हम लोगफerten ले रहे है नाइट्री करण अविक्रिया हैलो एरीन की जिसमें हम लोग किलोरो बेंजीन ले रहे हैं इसकी है नाइट्री करण अविक्रिया तो नाइट्री करण अविक्रिया में हम लोग यूज करते हैं नाइट्री कारी मिस्रम अब देखें नाइट्री कारी मिस्रम क्या है HNO3 प्लस H2 SO4 यह नाइट्री कारी मिश्रण नाइट्री कारी मिश्रण इसका काम क्या होता है नाइट्रो देता है NO2 देता है यह नाइट्रो स्पीसीज देता है यह स्पीसीज देता है प्लस का निसान है इसका मतलब क्या हो गए यह इलेक्ट्रोन इस नहीं है अब आपने रियक्शन की देखिए यहाँ पर रियक्शन करते हैं कि लोरो बेंजीन के साथ अब यह बना कैसे आप चाहें तो इसको ऐसे भी कर सकते हैं हो और टू प्लसं ए सोने हईज होरो बने थोड़ा सा सम्झाने की द्रीश्चरे थे यह प्लस कर यह है टू एक बार इसके साथ निकलेगा बदमें यह यहां से हच ले लेगा ये H ले लेगा H2SO4 बापस निकल जाएगा और हमें reaction के लिए NO2 दे देगा तो ये species हमें प्राप्त होई इसके दौरा तो copy में या book में जब भी आप लिखो तो लिखना नाइट्री करणा विक्रिया किसके दौरा होती है देखिए यहाँ पर मैं heading भी डाल देТाओ तीसरा नमबर है नाइट्री करणा विक्रिया सी नमबर नाइट्री करण अभिक्रिया अब नाइट्री करण मैं मैंने आपको बता है नाइट्री कारी मिस्रण के आवा शक्ता होती यह हम हुआ है अब कैसे था आथ देखिए यह H O N O 2 प्लस H H S O 4 अब यह तो हो गया प्लस का यह हो गया माइनस का यह हो गया माइनस का यह H 2 O निकल गए और एक H जो यह वाला निकलेगा इसके साथ H 2 O 4 वापस निकल जाएगा और यह नाइट्रो हमें इस्पिसीज प्राप्त होगी जो इलेक्ट्रोन इस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस्पिस की रेक्षन होई तो कौन सी कौन सी पोजीशन पर जुड़ा यह और थो यह पैरा पोजीशन पर जा करके जुड़ जाते हैं देखिए CL NO2 प्लस सिल एन ओटू अब देखिए यह और्थो पोजिशन पर यह पैरा पोजिशन पर यह ऐसे कह सकते हो वन क्लोरो टू नाइट्रो वन क्लोरो टू नाइट्रो बैंजीन इसका नाम क्या सकते हो वन क्लोरो अब देखिए वन टू थ्री एंड फोर फोर नाइट्रो बैंजीन यह इसका नाम हो जाता तो यह कौन-कौन सी होगी नाइट्री करद तक अविक्रिया हो गई तो यह आपने देखी इलेक्ट्रोन इस नहीं अविक्रिया है यह और थो वैप पैरा में होती है याद रखना मैं फिर से एक वार रिवाइस कर दूं जिसकी जिमेट्री अधिक हो वह मुख उत्पाद होता है इसमें याद रखना ज्यादा इस्था ही होता है तो यह मुख उत्पाद होता है और यह अल्प उत्पाद होता है तो यह एक नंबर रेक्शन आपकी हो गई इलेक्ट्रोन इस नहीं अविक्रिया है दूसरा नंबर हम लोग ले ले रहे हैं अप चैन अविक्रिया या धा अब अब चेन किसका करा रहे हो बच्छो किलोरो बेंजीन तो किलोर अब मैं दो लाइन लिखता हूं करकि दो लाइन इसमें इंपोर्टेंट है जब किलोरो बेंजीन का अपच्छेन एन आई एल एन आई एल यह मिश्र दातु है अपचाइक की उपस्थिती में कि उपस्थिती में करवाते हैं तो यह अपचाइत होकर अपचाइत होकर बेंजीन में बदल जाता है यह मैंने बीच में लिख दिया बदल जाता है यह इसलिए लिख दिया जिससे कि आपको याद रह जाए तो अपचाइक कौन सा होगया यह क्लोरो बेंजीन का फॉर्मूला सभी को याद है है बिल्कुल सावयाद है क्लोरोवेंजीन का फॉर्मूला यह है अब क्लोरोवेंजीन अब चैन कर रहे हो अब चैन के लिए हमेशा ऐसे बड़े ब्रैकेट के रूप में लिख देते हैं अब चाय कौन सा है यानि कैटालिस्ट कौन सा है एन आई एल मिस्टर दातु है इसकी इसमें आप कर रहे हो यह कैटालिस्ट है कैटालिस्ट है इसकी प्रिजेंस में कर रहे है एक एक सील के साथ एस सील निकल जाएगा और एक यहां पर जाकर जूर जाएगा देखिए ऐसे लिख देते हम कुछ समझने के लिए यह एच या इसको आप बैंजीन रिंग के यह अभ चैट इस आप चाहक एन आई एयल अब चाहिए कि उपस्तिति में करते हैं तो इसका अपचें बैंजीन में हो जाता है तो एक चीज दो यह हो गई अब तीसे नमबर हम लोग ले लिए रहे हैं धातूओं के साथ अविकरिया तिसकी अविकरिया धातूओं के साथ क के साथ अविक्रिया अब दातूं के साथ अविक्रिया में मैं आपको बतला हूँ दातू कौन कौन से हो सकती सोडियम के साथ आप करा के देख लेना कौपर के साथ करा के देख लो और अपने कोर्स में मेगनीश यह तीन मुख्रूप से यहां पर अविक्रियाएं हैं तो तीन फ़िशन पढ़ी थी वोट Denisel लेक्शन अब कुछ अभिक्षिए यहां पर कुछ ऐसी ही अभिक्रिया है वहनल दो दो हम पहले नममर यह डाल देब्स काड़िय नहीं सोडियम dzięki ATU के साथ कि अभिक्रिया देखिए मैं by name reaction लिख देता हूँ जिससे आपको याद रह जाए देखिए यहाँ पर हम लोग अगर एक नमबर डाले वुड्ज फिटिंग अविक्रिया नाम डालने तो वुड्ज फिटिंग अविक्रिया में क्या होगा एक alkal halide एक एक alkal halide और एक erасть sodium dhatu के साथ सुश के इथर की उपस्तिती में अविक्रिया करेंगे देखिए मैं see rx ले ले रहा हूं sodium pathetic kijken ले रहा हूं कि एल्किल हेलाइड ले लिया कि ड्राइए थर लिया कि सुस्क एथर लिया इसकी उपस्तिति में आभी किरिया किया निकला टू एन एक्स निकल गया क्या बन गया ए आर ले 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 लिए और अच्छा सा समझ में आ जाए गा आप ने ले लिया क्लोरोगंजियर लोगा लिएक करो कहा हाद लगन साथ अविक्रिया कि यहाँ पर मैने उटिल क्लोराइड ले लिया देखिये इसक कि इथर विक्रिया ओर सुछ कुछ सöz कुछ एथर की उपस्तितीव में विक्रिया हो रही है क्या निकला 2-N-A-C-L निकल गया और 2-N-A-C-L निकल गया देखिए क्या बन गया देखिए ऐलकिल एरीन यह बन गया था ऐलकिल एरीन यह आप ऐसे भी कह सकते हो एरील एलकिल तो एरीन अब यहां पर क्या हो गया इसका बैसे तो नाम अब देखिए मैथिल और फैनिल दो ग्रूप यूड़ गए इसको साधार नाम हम लोग कह देते हैं टॉलूईन टॉलूईन यह बनके तयार हो जाता है तो यह कौन सी होगी वूट इस फिटिंग अविक्रिया है एक दूसरी और आती फिटिंग अभिक्रिया इस एक बहुत इंपॉल्टिंट में कई वार पूछी गें फ्रूइन तो फिर्टिंग अभिक्रिया प्रव कमें क्या है टू एन प्लस सी एल देखिए वही सुष्क एथर की उपस्थिती में अविक्रिया होगी और डाइफैनल या बाइफैनल कह सकते हो तो डाइफैनल ज्यादा बहतर रहेगा सिग्मा मौन्ड के साथ में यह जुड़ जाता है डाइफैनल बना दिया तो यह क्या हो गया कभी पेपर में अगर वूड़ फिटिंग पूझ दे या फिटिंग पूझ दे देखिए मैं आपको लेकर चलता हूँ पिछले वाले रिक्शन में वहां पर वुड़ जाविक्रिया में क्या किया था दो एलकल्स मूव आपने लिये थे पिछले वाले किया था किसका निर्मान गवा था ल के न का तो यह यह रेक्षन जो थी वो थी वुड़ अभी क्रिया तो पेपरों की द्रश्ट से तीनों रेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट हैं यहां पर तो यह दो हैं एक पीशे पड़ी थी तो यह आपकी रेक्शन सोगई किसके साथ में सोडियम के साथ में आप दूसरा नंबर ले लेते हैं सी यू के साथ अविक्रिया तो सी यू के साथ अविक्रिया जो है ना इसका एक नाम है उल्मांड अविक्रिया उल्मान अविक्रिया द्वारा डाइफ है निलका निर्मान कैसे करते हैं देखिए पेपर में रेक्शन और question कई तरीके से आते हैं जैसे cu के साथ अविक्रिया पहले मैं heading डाल देता हूँ जैसे b number मैं ने डाल दिया cu के साथ साइद ऐसे थी numbering के साथ अविक्रिया तो cu के साथ जो अविक्रिया है cu के साथ जो अविक्रिया है ऐसे आजाए कि क्या होता है जव हैलो airine या ऐसे कह दो idobenzene cu के साथ अविक्रिया करता है दोसरा यह कह सकता है उल्लुमान अभिक्रिया बतलाओ उल्लुमान अभिक्रिया बतलाओ तो नेम रेक्शन में आ जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं यहां होता क्या है आइडो वेंजिन देखिए यह रहा आइडो वेंजिन यह रहा आइडो वेंजिन आइडो वेंजिन सी यू के साथ अभिक्रिया करेगा अब सी यू के साथ जब अविक्रिया करेगा यह कोपर चून है गरम करने पर यह अविक्रिया होती है और गरम करने पर जब आपने इसको गरम किया तो बाइफ हैनल या डाइफ हैनल का निर्मान होता है डाइफ हैनल का निर्मान यह सिग्मा बॉंड है सिग्मा है इससे जुड़े हुए है इसे हम लोग कहा देते हैं डाई फेनल डाई फेनल याद रखना यहाँ पर आपने लिया हुआ है आई डो बेंजीन आई डो बेंजीन यह याद रखना तो कितनी रेक्शन हो गई आपकी इसमें कोपर के साथ अब किसकी बची मैंगनीशियम के साथ अविक्रिया देखते हैं मैगनीशियम के साथ अविक्रिया में आपको याद है ग्रिनार्ड अविकर्मक या ग्रिन्यार अविकर्मक हिंदी में ग्रिन्यार कह देतें इंग्लिश में ग्रिनार्ड कह देतें बात एक ही होती है सिर्फ बोलने की उसमें अंतर आता है को ज् प्रिन्यार अब कर्मकर निर्मान करते हैं, तो हम लोग c number ले लिया, reaction with, reaction with mg, यह यहनि mg के साथ अविक्रिया, mg के साथ अविक्रिया कैसे करेंगे, देखिए आपने ले लिया, मान लिजीए, किसका नाम है ब्रोमो बेंजीन अब ब्रोमो बेंजीन की अविकरिया आपने एम जी के साथ की अब मीजी के साथ की तो द्यान रखना ये अविकरिया ड्राइ इथर की उपस्थिती में होती है किसकी उपष्थिति में होते हैं द्राई इधर की उपष्थिति में तो यह क्या बनता है यह बंदा है mg अब यहां ध्यान अजन्यक क्यां इसकी टियुक्ण एंजी के साथ की तो भी हमें ड्राई इधर की प्रिजेंस इसके यो फैनिल मैगनेशियम ब्रोमाइड जैसे पराप्थ हुआ था ऐसे हमें यहां पर फैनिल के मैगनेशियम अइड लाइए मैं नाम लिख देता हूं फैनिल मैंगनेशियम आयोड एड कर देवाड होता है यहां फैनिल Magnesium Bromide का निर्मान हुआ था यह आपने देखा एक तीसरा और ले ले लेते हैं CL जोड़कर के और देखते हैं क्या होता है आपने ले लिया Chlorobenzene नाम सभी के ध्यान है ना बिलकुँ ध्यान है इसका नाम है Chlorobenzene इसका नाम ऐडोबेंजene इसका नाम हमने लिखी दिया था Bromobenzene चली इसका लिख देते हैं Chlorobenzene अब इसकी रेक्शन MG के साथ की यह Capital M है इध्यान अखना Capital है यह यहाँ पर आपको सिर्फ Catalyst चेंज करना होगा TMF THF Tetrahydrofuren Tetrahydro Tetrahydrofuren का इस्तेमाल करेंगे और क्या बनेगा जाकर के Phenyl Magnesium Phenyl Magnesium Chloride Phenyl Magnesium Chloride का निर्माल होता है तो यह तीन रेक्शन होगी अब एक लास्ट और है नाविक इसने ही प्रतिस्थापन अविक्रिया है यानि यह जो Chlorobenzene आपका चल रहा था उसी में हम लोगों ने नाविक इसने ही और देख लेते प्रतिस्थापन अविक्रिया है कि देखिए होता क्या है जब आपने Chlorobenzene का structure देखा था बिलकुर साब देखा था यहां पर यह CL जोड़ा था बूले साब जोड़ा था अब यहां पर क्या होता है प्लस आर प्रभाव के कारणे यहां पर आंसिक दूबंद आंसिक दूबंद उपस्तित होता है अब जब आंसिक दूबंद होगा दूबंद ज्यादा मजबूत होता है सिंगल बॉंड के इसी के कारण इसी के कारण क्या होता है एलकिल हैलाइड की अपयक्षा एलकिल हैलाइड की अपयक्षा एरिल हैलाइड के या aeryl helide अधिक स्थाई होता है अधिक स्थाई क्यों एक तो होगया दूश्वण आंसिक दूश्वण दूसरा होगया अनौनाद अब क्या होगा जब आंसिक दूश्वण है तो इसका मतलब हो गया कि ये कठनाई से टूटता है अर्थात । अर्थात द्यवंद कठनाई से तूटता है कठनाई से तूटता है अर्थात ये इस्थित जादा हो गया जादा इस्थिर हो गया जादा इस्थाई हो गया एलकेल हैलाइट की अपिक्षा तो द्यवंद कठनाई से तूटता है इसको तोड़ने के लिए अधिकताप अधिकताप एवं विसेस उत्प्रेरक्टी आवशक्ता होती है विसेस उत्प्रेरक्टी आवशक्ता होती है चलिए मैं यहां पर कुछ नाविक इस नहीं के उधारन ले लेता हूं कुछ उधारन लेते हैं उधारन अध़ुल अब ओधारन में भी देखि के इंपोर्डन्ट है एंक्या इंपोर्डनट है इंपोर्डन्ट यह है यह कह दे कि k Caitlin से डिल्मान करो हैं कि कया क्या कह सकता है किलो-स बेंजेन से एनिलीन का निर्मान करो तो को पेपर में कुश्चन कैसे भी आ जाए ये भी आ सकता है या ये कह सकता है मौई किस नहीं पृतिस ठाप नविक्रिया पृतिंश शित कर ईए तो हम लोग तो यहां पर कौन सी ले रहे हैं आवी किस नहीं अब यहां पर आपने यहां पर reaction क्री इम्योंया के साथ किस के साथ अविक्रिया कर रहे हो एपटर क्या होता है, ऐसथ यहां पर अविक्रिया को समझाने के लिए मैं कुछ इस तरीक से लिक दे रहा हूं NH2 and H समझाने के लिए तो दो ले लिए हमने क्लोरोवेंजीन और NH2 HKB हमने दो ले लिए हैं अभी आपको बतलाता हूँ क्यों लिए हैं देखिए यहां पर देखिए यह प्लस का और यह है माइनस का तो आपने देखा जो प्लस के होते हैं तो होते हैं इलेक्टोन इस नहीं जिसके उपर निगेटिव होते हैं या इलेक्टोन लॉन पेर होता है वो सभी के सभी नाविक इस नहीं होते सिर्फ कारवीन को छोड़ करके यह पिछले वाले वीडियो में बात भी आई थी तो इसको सब्सक्राइब नहीं होती तो यहां पर हम लोगों ने इसको अविक्रिया को देख लिया तो यहां पर हम लोगों ने देखा कि इसकी अविक्रिया में यह अविक्रिया संभाव हो रही है अब यह अविक्रिया संभाव हो रही है तो क्या बन रहा है यहां पर NH2 एनिलीन यह माइनिस वाला यहां पर एनिलीन जुड़ रहा है कितने दो और देखिए दो H एक O के साथ मिल करके क्या निकाल दिया H2O और देखिए 2 Cu, 2 Cl के साथ Cu2, Cl2 Q प्रस क्लूराइड क्या निकल गया Q प्रस क्लूराइड तो यह क्या बन गया Aniline Aniline का निर्वान हो जाता है चलिए एक और एक्जम्पल लेते हैं बहुत बढ़ी है एक्जम्पल से हैं एक और एक्जम्पल लेए एक्जम्पल क्लोरोवेंजीन की अविक्रिया अब देखें यहाँ पर प्लस का और यह मैनेस का पहचानी है कौन सा नाविक इसने ही है निश्चे दुरू से आपको पता है जिसके उपर निगेटिव है नाविक होता है धनात्मक धनात्मक की चाह रखने वाले को हम लोग नाविक इसने ही कहते है अब यह नाविक इसने ही है अब यह जुलेगा अब दो लेने पढ़ेंगे हमें यहाँ पर भी तो 2CN जुलेंगे अब यह रेक्शन कितने ताप पर होगी देखिए 475 केल्विन ताप पर यह भी रेक्शन होगी अब यहाँ पर देखेंगे आप यह जुल गया और यह क्या बना दिया साइनो बेंजीन साइनो बेंजीन का निर्माण हो जाता है दिखलाई दे रहोगा आपको साइनो बेंजीन अब देखें 2CU 2CL के साथ क्या निकल गया CU2 CL2 आपको खाली मैं प्रोड़क्ट लिखने होते हैं बाई प्रोड़क्ट लिखने की आवश्यक्ता नहीं होती है यह तो मैं समझाने की दृष्ट से आपको लिख रहा हूँ यह को रेक्शन लिता हूँ अगर मैं यहाँ पर यह रेक्शन एनो एच के साथ करा देता मैंबना तो क्या होता है एनिश' के साथ हमें ताप यहाँ पर चैंज करना पड़ता छाय सो पत्चिस के लिए लेना पड़ता है यहां पर देखिए यह निग्रेट और यह पॉस्टिव तो एक नावी किस नहीं का दूसरे नावी किस नहीं द्वारा इसके द्वारा इस नावी किस नहीं का प्रतिस्थापन हो गया और क्या निकल गया और यह एनसी एल निकलने पर जो प्राप्त होगा यहां लिख देता हूं तो उसका नाम है फिनॉल क्या चीज प्राप्त हो गई फिनॉल प्राप्त हो जाता है तो यह फिनॉल प्राप्त हो गया तो बच्चेव यह कुछ उधारण थे और देखता थोड़ा सा ये reactions और आसानी से हो सकती हैं अगर इसमें कुछ electron इसने ही यानि electron को चाहने वाले elements जुड़े हो या ये कह दो कि SO3NO2 species जुड़े हो NO2 जुड़ा हो SO3H जुड़ा हो या CN जुड़ा हो फिर से समझें कि जो reaction हम कर रहे थे अभी आपके और समझ में आएगा मैं एक बार फिर से समझाता हूँ इस reaction में मान के चलिए आप च्छार की अविक्रिया कर रहे हो ये अभी एक बार मैंने रोग दिया है एक बार समझाने के लिए च्छार की अविक्रिया कर रहे हो किसकी उपस्तिती में जलिए शोडियम वाई कार्वोनेट की उपस्तिती में अभिक्रिया कर रहे हो ताप भी खूब ले रखा है उच्चता अभिक्रिया नहीं होगी और रेक्ष्इन तो यह आसानी से रेक्ष्इन नहीं देता यहीं बात नहीं प्रड़। अब्णैन विन्यार्व पर और वी कर दो थे सब्रीत है इलेक्टोन आकरसी समूह कौन-कौन से एनोटुो हो सकता है ऐसो-3- 552- 55 इत्यादी उपस्तित हो तो अविक्रिया आ सानी से उपस्तित होती है जितने ज़्यादा उपस्तित होंगे उतनी- असानी से अविक्रिया होगी तो देखते हैं iency यहां पर देखिए आपने च्हार ए हुई यदि हम यहाँ पर देखना थोड़ा छोटा लिखेंगे कोशिश करना थोड़ा समझने की ओएच निगेटिव अब फिर से यही बात लिख रहे हैं बिलकुछ हम लिख रहे हैं एक मट के लिए जली एने एच सी ओ थ्री अब बच्चों देखना यहाँ पर यहाँ पर एक इलेक्ट्रोन आकर सी समू हमने एनो टू जोड़ दिया एनो टू जोड़ते ही क्या हुआ अविक्रिया यहाँ यहाँ पर निकल जागा एक एच अब यह एक एच इस उएच के साथ अब क्या करेंगे यहाँ पर एनो टू की उपस्तिति यह कारण यह अविक्रिया बहुत आसानी से आई यह एने सियल निकला यह ओच जाकर के यहाँ जुड़ गया और यहाँ पर जो एने था च्छार के स जात वह बापसी इसके साथ जुड़ जाता है तो रेक्शन में आप तो यह समझो कि एक नावी किसने ही ने यह नावी किसने ही ने दूसरे नावी किसने को निकाल दिया इस तरीके से लिख दो तो ज्यादा बहतर रहेगा अब यहां पर क्या बन गया जाकर करके देखना इसका नाम हो गया और थो और थो नाइट्रो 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 फीनोर इसका निर्मान हो गया तेम्परिचर देख रहा है तो यहां उच्छेता था यहां यह एक और लेकता कि थोड़ी सी जगके कम लेनी है द्भार रखना देखिए अभी आपने एक जोड़े थे इलेक्टोन आकर्षी समूँ अब देखिए इलेक्टोन आकर्षी समूँ कितने हो गए दो देखिए एक तो यह हो गया एक इलेक्टोन आकर्षी समूँ यह हो गए यह इलेक्टोन आकर्षी है तो जली वही लेंगे जली एने एच सी ओ थ्री यहां पर टेंपरेचर देखिए कम हो गए तीन सो पच्छतर केलवेंट आकरसी समूब बड़े टेंपरेचर में कम हो गई आसानी से ओने लगी क्या उत्पाद बना यहां उत्पाद बना जाकर के देखिए यह एनो टू यह दूसरे नाव किस नही को प्रतिस थाबिद कर दिया अब यह क्या बन गया तुफोर डाई नाइट्रो फिनोर टू फोर डाई नाइट्रो फिनोर यह बन गया अब गोर से देखना एक चीज़ हो गई अगर एक और ना यानि इलेक्ट्रॉन आकर सी समू जोर दें देखिए एक और जोड़ देते हैं यह CL NO2 NO2 यह जोड़ दिया हमने NO2 तो 246 ट्राइनाइट्रो क्लोरो बेंजीन है यह अगर हम इसकी रेक्शन करें देखिए जो मैं समझाना चाहे रहा हूं टेंपरेचर में कमी आ जाएगी जैसे जैसे इलेक्ट्रोन आकर्सी समुहों की संख्या बढ़ती जाती है देखिए यहाँ पर भी 300 रहे गया यह और आसानी से हो गया और आपका क्या बन गया देखिए यह बन गया जाकर के वेच एन ओटू बहुत ही अच्छा नाम है वैसे तो इसको हम लोग कह देते हैं टू फॉर शिक्स ट्राइड नाइट्रो टू फॉर यहां लिग देता हूं नाम टू फॉर शिक्स फॉर शिक्स ट्राइड नाइट्रो फिनॉल बच्छो इसका एक नाम और होता है बहुत ही इंपोर्टेंट है उसका नाम है पिक्रिक अमल पिक्रिक अमल तो बच्छो आपने देखा बहुत ही इंपोर्टेंट है देखिए मैं रेट से कर देता हूं यह जो था इसका नाम है पिक्रिक अमल तो यह इंपोर्टेंट था औ और यहां पर एक बात और आती है कि जो reactions हैं ARX कम क्रियासील होते हैं RX से और वो भी और भी कम होते हैं ARCH2X है यह बात बहुत याद करके रखना तो यहां पर आपने देखा जो मैं समझाना चाहरा था वो यह समझाना चाहरा था जो ना भी किसने ही अविक्रियां हैं कौन सी है ना भी किसने ही जो पढ़ रहे थे आप ना भी किसने ही अविक्रियां हैं इन्हें यदि ये इलेक्ट्रोन आकर्शी समू इलेक्ट्रोन आकर्शी समू जुड़ा होगा तो अविक्रिया आसानी से हो जाती देखिए पहले वाले में अविक्रिया नहीं हो रही थी अविक्र बादे में देखिए, Temperature को 400 Kelvin Temperature राया इसके बादवाले में देखिए 375 Kelvin temperature राया क्यों? इलेक्टोन आकर्सी समूँग की संख्या बढ़ गई एक और एक दो हो गई यहाँ पर इलेक्टोन आकर्सी समूँग संख्या कितनी थी? एक यहाँ पर एलेक्टोन आकरसी समूह संख्या कितनी हो गई देखिए दो और यहाँ पर एलेक्टोन आकरसी समूह संख्या कितनी हो गई तीन अर्थात और आसानी से हो गया आसानी से हो गया तो यहाँ पर देखिए टेंपरेचर यही बात मैं कहना चाह रहा था एलेक्टोन होगा उसमें आप पढ़ेंगे फ्रियों कार्बन टेट्राकलॉराइट या जो भी आपके डीटी वगेरा डीटी है कौकि कार्बन टेट्रकलॉराइट तो पिशले टॉपिक में हो चुका है डीटी है और एक टॉपिक साइद और बचा हुआ है बी एच सी कहते हैं बी एच सी तो ये टॉपिक बच्चे हुए हैं आपके इस चैप्टर में जो मैं कोशिस करूँगा कल पढ़ाने की कोशिस करूँगा तो बच्चो अच्छी तरीके से पढ़ते रहें लॉकडाउन चला है मैं समय बिल्कुल आपका एक भी मेट बरबाद कर करने कोशिस नहीं करता हूँ डेली कहता हूँ याद करो आगे बढ़ो आगे बढ़ो थैंक्यू घरी मॉर्ट